google map का इस्तेमाल हम सभी लोग अपने डे टू डे यूज़ में बहुत ज़्यादा करते हैं, खास करके नेविगेशन के लिए। और ऐसे में काफ़ी बार आपने जब google map पे किसी प्लेस को सर्च किया होगा तो फोटो सेक्शन के अंदर में आपको थ्री सिक्सटी डिग्री की फोटो भी देखने को मिली होगी। थ्री सिक्सटी degree photo basically होती क्या है कि जिस भी प्लेस को आप देख रहे हो उसके आसपास का एरिया कैसा दिखता है वो आपको थ्री सिक्सटी डिग्री फोटोज में बहुत ही आराम से देखने को मिल जाता है। अब आप कैसे अपने फ़ोन का यूज़ करके थ्री सिक्सटी डिग्री फोटो को कैप्चर करके google map में अपलोड कर सकते हैं, इसी के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आपको इंट्रोड्यूस कर देता हूँ कि आपने कुछ दिनों पहले ही सुना होगा कि google street view अब ऑफिशियली इंडिया में आ चुका है। तो google street view का यूज करके ही आप थ्री सिक्सटी डिग्री को कैप्चर कर सकते हैं अपने फोन से और उसे google map में अपलोड भी कर सकते हैं।
अब अगर आपको three sixty degree photos Google map में अपलोड करनी है तो आपको street view app install करना होगा अपने फ़ोन में। ये google का ही ऐप है, ये आपको ऐप स्टोर प्ले स्टोर दोनों जगह पे मिल जाएगा। अब आप जब इस वाले एप्लीकेशन को फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो आपको लॉगिन करने के लिए बोलेगा, तो आप जिस ईमेल आईडी से अपने google map को यूज़ करते हैं उसी जीमेल आईडी का आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद में आपको तीन ऑप्शन मिल जाएगा, एक्सप्लोर, प्रोफाइल और प्राइवेट। अब यहाँ पर अगर आपको थ्री सिक्सटी डिग्री फोटो को कैप्चर करना है तो आपके पास में दो ऑप्शन मिल जाता है, या तो आप उस लोकेशन पे पहुंच जाइए जहां पे आप three sixty degree photo capture करना चाहते हैं, या फिर ऑलरेडी अगर आपके पास में फोटो है तो आप उसे इंपोर्ट कर सकते हैं। तो कैमरा आइकन पर अगर आप क्लिक करेंगे, अगर आपके पास में कोई थ्री सिक्सटी डिग्री का कैमरा है तो आप उसको यहाँ से लिंक कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में पहले से ही थ्री सिक्सटी डिग्री फोटो है तो आप उसे यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं, और या फिर आप थ्री सिक्सटी डिग्री फोटोज़ को थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कैप्चर कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको कैप्चर करके दिखाता हूँ। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरह से बॉक्स बन जाएगा। अभी आप ध्यान से देखिए तो यहाँ पर येलो कलर का एक आ रहा है सर्कल और यहाँ पर फ़ोन में भी एक येलो कलर का है। तो इसको इस हिसाब से कुछ मैच करना है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर किया और ये ऑटोमेटिकली अभी ये फोटो ले लेगा। अभी इसने फोटो ले लिया। यहाँ पर भी कुछ इस तरह से आपको मैच करना है तो ये फोटो ऑटोमेटिकली लेता हुआ जाएगा। मल्टीपल फोटोज ये लेगा क्योंकि थ्री सिक्सटी डिग्री फोटो ये कैप्चर करेगा तो आपको बहुत सारी फोटोज खींचनी होगी। यहाँ पर आपको इसका स्टेटस बार भी दिख जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो मुश्किल से फाइव परसेंट ये फोटो कैप्चर हुआ थ्री सिक्सटी डिग्री का। तो ये पूरा ऐसे ऐसे घूम के ग्रीन हो जाएगा। तो मैं आपको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा देता हूँ कि किस तरह से आपको थ्री सिक्सटी डिग्री फोटो को पूरा कैप्चर करना है। तो कुछ इस हिसाब से आप जब फोटो कैप्चर करेंगे तो आपको कंप्लीट होने के बाद में इस हिसाब से आपको एक प्रीव्यू दिख जाएगा कि आपने जो फोटोज कैप्चर की वो किस हिसाब से देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर फेस है, जैसे कोई पर्सन है तो उसका फेस आपको ब्लर करना होगा, प्राइवेसी के लिए आप उसका फेस ब्लर कर सकते हैं। तो अगर आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा detect face and add blur. तो ये ऑटोमेटिकली जहाँ पर जहाँ इसको फेस दिखेगा इस वाले एप्लीकेशन को ऑटोमेटिकली वो ब्लर अप्लाई कर देगा। इन केस अगर कहीं पर छूट जाता है या फिर ये सही से ब्लर नहीं करता है तो मैं यहाँ पर हटा देता हूँ ब्लर। तो आप इस फेस पे प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो ऑटोमेटिकली ब्लर इफेक्ट जो है वो अप्लाई हो जाएगा। अभी यहाँ पर आ चुका है तो मैं इसको ओके कर देता हूँ क्योंकि इस मेरे फोटो में सिर्फ एक ही फेस दिख रहा है। तो अभी आपको ये फोटो पब्लिश करना है तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है पब्लिश टू google map, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आपकी जो फोटो है ये पब्लिश हो जाएगी google map में। थोड़ा सा इसको टाइम लगेगा अपलोड होने में।
तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पर पब्लिशिंग दिख रहा है और जैसे ये फोटो अपडेट हो जाएगी यहाँ पर आपको दिखा देगा कि फोटो पब्लिश्ड है। फिलहाल अभी थोड़े टाइम बाद ये पब्लिकली जो है वो दिखने लगेगी लोगों को। तो जब आपकी फोटो अपलोड हो जाती है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है पिक अ मैप लिस्टिंग। अगर आपको लग रहा है कि फोटो आपकी गलत लिस्टेड हुई है तो यहाँ से आप उस प्लेस को सर्च कर सकते हैं कि कहाँ आपने फोटो कैप्चर की है या फिर कहाँ पर आप उसे अपलोड करना चाहते हो। तो अगर आप यहाँ पर इसको सिलेक्ट करते हो, जो भी आपका एड्रेस यहाँ पर है आप उसे सर्च कर लेंगे। इसके बाद में यहाँ पर इसका एड्रेस भी अपडेट हो जाएगा। तो कुछ इस हिसाब से आप थ्री सिक्सटी डिग्री के फोटो को कैप्चर करके और उसे पब्लिश कर सकते हो। यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग्स मिल जाती है। थ्री डॉट पे अगर आप क्लिक करते हो तो अगर आप सेटिंग्स के अंदर जाओगे तो यहाँ पर जियो टैग थ्री सिक्सटी फोटोज इसे आप इनेबल करके रखिएगा, क्योंकि जब आप फोटोज थ्री सिक्सटी कैप्चर करते हो तो वहाँ की वो लोकेशन भी फोटो के साथ में कैप्चर कर लेता है, तो आसानी होता है जहाँ पर आप इसे अपलोड करना चाहते हो बाय डिफॉल्ट वो आसपास का एरिया ले लेता है। इसके बाद में आप इस फोटोज़ को अपने फ़ोन में ज़रूर सेव करके रखिए, क्योंकि काफ़ी बार एप्लीकेशन क्रैश कर जाए या फिर कोई प्रॉब्लम हो जाए तो जो फोटोज़ आप थ्री सिक्सटी कैप्चर किए हो वो आपके फ़ोन में दिखे। और यहाँ पर अगर आप फोटोज़ को वाईफाई के थ्रू अपलोड करना चाहते हो तो उसे ऑन ऑफ ये कर सकते हो। बाकी ये तीन ऑप्शंस आपके हिसाब से, बाकी इन दोनों को आप हमेशा ऑन करके रखिए। अब अगर आपके पास में पहले से ही थ्री सिक्सटी डिग्री फोटो आपके फ़ोन में सेव है तो आप कैसे उसे अपलोड कर सकते हैं। कैमरा आइकन पे क्लिक करना है, यहाँ पर इंपोर्ट थ्री सिक्सटी फोटोज़ करना है। इसके बाद में आपको सिलेक्ट कर लेना है कि आपकी फोटोज़ कहाँ है। तो मेरे फ़ोन में टोटली अभी दो थ्री सिक्सटी डिग्री फोटोज़ है। तो जैसे कि एक ये वाली है तो मैं इसको सिलेक्ट करके इंपोर्ट करता हूँ। तो ये फोटो जो है अभी इंपोर्ट हो चुकी है, आप देख सकते हो। अभी इसका प्रीव्यू मुझे कुछ इस हिसाब से दे रहा है। अब मुझे अगर इसे पब्लिश करना है तो सेम वही आपको पब्लिश टू google map कर देना है, लोकेशन ऐड कर देनी है, तो ये फोटो जो है वो पब्लिश हो जाएगा google map में।
तो अभी दोस्तों आपने देखा कि किस तरह से आप अपने फ़ोन का यूज़ करके थ्री सिक्सटी डिग्री फोटो को कैप्चर करके google map में अपलोड कर सकते हैं। इसी तरह की और भी बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियोस मैंने google map पे ऑलरेडी बनाई हुई हैं, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए आप Subscribe करिए, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लेके आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।